हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे एक new lesson plan English honeysuckle class six. उसमें एक पोएम है the kite. आज उसी पोएम के lesson plan को हम देखेंगे। जो kite पोएम है उसको मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, मीन्स दो यूनिट में। यूनिट वन जो है वो पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ और यूनिट टू ये है। मीन्स पूरे पोएम को मैंने दो यूनिट्स में डिवाइड किया है, तो मतलब दो वीडियोस में डिवाइड किया है, दो lesson plan में डिवाइड किया है। तो वो एक lesson plan है, ये सेकंड lesson plan है एक ही पोएम के लिए। तो जिन्होंने भी फर्स्ट पार्ट को या फर्स्ट यूनिट के वीडियो को नहीं देखा है, उसका लिंक, वो जो वीडियो है उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में पुट कर दूंगी, आप लोग वहीं से देख लीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही जो बेल आइकन है उस पर क्लिक कर दीजिए, ताकि हम जब भी न्यू वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और साथ ही साथ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और कोई भी डाउट या क्वेरी हो या कोई और lesson plan चाहते हैं या कोई और टॉपिक चाहते हैं तो फिर कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए। सो फ्रेंड्स, lesson plan आप सब जानते हैं, जैसे कि आप एजुकेशन के या टीचिंग के professional कोर्स में हैं, कोई B L Ed, B Ed, D El Ed, B T C या कुछ और एजुकेशनल कोर्स कर रहे हैं, जो professional कोर्स कर रहे हैं टीचर बनने के लिए, तो ये जो lesson plan है आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। आप english में अगर lesson plan बना रहे हैं तो आप the kite chapter जो class 6th में है उस पर भी बना सकते हैं। तो देखिए, lesson plan बनाने के लिए सबसे पहले जो है आपको कॉपी के ऊपर lesson plan नंबर लिखना है कि कितने नंबर lesson plan बना रहे हैं, क्योंकि जनरली यही होता है आपकी यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेज में कहते हैं कि कहीं पे कहते हैं कि टोटल फोर्टी लेसन प्लान्स बनाने हैं या फिर फिफ्टी लेसन प्लान्स बनाने हैं, तो इसीलिए आप वो सीरियल नंबर भी लिखेंगे सबसे ऊपर। lesson plan को हम hindi में pathyojna कहते हैं। तो देखिए, और अगर आप संस्कृत के स्टूडेंट हैं और आपने साथ में english लिया है तो संस्कृत के भी pathyojna जो है या lesson plan जो है हमारे चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां से भी संस्कृत के pathyojna यूज़ कर सकते हैं।
तो देखिए, पहले सबसे पहले ऊपर लिख लिया है lesson plan, जो नंबर आपका सीरियल नंबर जो भी आप वो लिखेंगे। फिर उसके नीचे आप school का नाम लिखेंगे, जिस school में आपको भेजा गया है एज अ पीपल टीचर, आप उस school का नाम लिखेंगे। फिर उसके नीचे देखिए क्लास, पीरियड, सब्जेक्ट, तो ये english poetry है। और फिर राइट साइड में डेट और ड्यूरेशन, वो पीरियड ड्यूरेशन वो लिखेंगे। फिर topic the kite unit two, क्योंकि मैंने दो यूनिट्स में डिवाइड किया है इसीलिए ये यूनिट टू है। फिर पीपल टीचर्स नेम, यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे और रोल नंबर और सेक्शन लिखेंगे। फिर उसके बाद है जनरल ऑब्जेक्टिव। जैसे कि हम जानते हैं सब, सिर्फ आप हम नहीं, हम सब जानते हैं कि हम पढ़ाते ही बच्चों को इसीलिए है ताकि वो कुछ सीख सके, वो लाइफ में कुछ आगे बन सके। तो ये जो पोएम है तो इससे भी तो बच्चे कुछ ना कुछ सीखेंगे। तो इसके कुछ जनरल ऑब्जेक्टिव्स हैं, जैसे कि इस पोएम को पढ़कर बच्चे इंजॉय कर सके। अब हम कुछ भी, कोई भी काम करते हैं तो उसमें हमें कुछ ना कुछ खुशी मिले, कुछ इंजॉयमेंट मिले तभी ना करते हैं। तो इसका जो ऑब्जेक्टिव उद्देश्य है जनरल, वो क्या है कि हाँ बच्चे खुश हो, इससे खुशी मिले, इस पोएम को इंजॉय करें। फिर है कि poetry के लिए उनके जो टेस्ट है उसमें डेवलपमेंट हो, कि हाँ वो poetry खुद लिखे या और पढ़ें। जब तक हम उनमें इंटरेस्ट डेवलप नहीं करेंगे तो वो खुद से तो पॉसिबल नहीं है ना। तो हमारा ये कर्तव्य है, तो ये ऑब्जेक्टिव है कि हम भी, हम उनको ये सब कुछ करने में हेल्प करें, मीन्स रुचि उत्पन्न करें उनमें, इंटरेस्ट इंक्रीज करें। फिर और क्या ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि प्रॉपर तरीके से कैसे पोएम को पढ़ना चाहिए वो बच्चे सीखेंगे। फिर उसके बाद कि वो अकेले अगर पोएम को पढ़ रहे हैं तो अकेले भी पढ़ पाए, और अपने फ्रेंड्स के साथ कोरस में पढ़ रहे हैं तो कोरस में भी पढ़ पाए। और फिर इस पोएम में जो भी कुछ है या फिर जो भी स्टूडेंट्स इस पोएम को पढ़कर फील करते हैं वो अपने आप को एक्सप्रेस कर पाए। तो ये हो गया इसका जनरल ऑब्जेक्टिव। सिर्फ इस पोएम के लिए नहीं, आप किसी भी पोएम को पढ़ाएं तो उसका जनरल ऑब्जेक्टिव यही होना चाहिए। फिर है स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव। स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव जो है वो ये है कि स्पेसिफिकली बच्चों ने क्या सीखा है इस पोएम को पढ़ने के बाद या जानने के बाद।
तो क्या एक तो ये है कि बच्चे इस पोइम को पढ़ पाए, रिसाइट कर पाए, फिर किस वर्ड को कैसे प्रोनाउंशिएट किया जाता है या किस पर ज़्यादा स्ट्रेस देना है, उन सब पर बच्चे ध्यान दें। फिर न्यू जो वर्ड्स आए हैं इस पोएम में या डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं उनके मीनिंग उनको पता चले, और इसका जो थीम है या सेंट्रल आइडिया है जो इस पोएम का, जो the kite poem है, उसको भी बच्चे समझ सके। तो ये स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव है। फिर उसके बाद देखिए अज्यूम्ड नॉलेज, जैसे कि लास्ट, इसके लास्ट पार्ट में भी मैंने बताया था कि अज्यूम्ड नॉलेज को हम प्रीवियस नॉलेज भी कह सकते हैं। मतलब इसमें अज्यूम कर लिया है। अब क्या अज्यूम किया है, जैसे कि मैंने इसको दो यूनिट में बांटा है तो हमने अज्यूम ये किया है जो फर्स्ट यूनिट है जिसमें मैंने दो स्टैंजेस रखे थे या कुछ और रखा था, तो उस चीज़ को बहुत अच्छे से बच्चे जानते हैं, समझते हैं, तभी तो हम आगे बढ़ पाएंगे। जब बच्चों को पुरानी चीज़ों में डाउट है तो नई चीज़ें बच्चों में कैसे इनबिल्ट मतलब इनपुट करें। तो इसलिए हमने अज्यूम किया है कि लास्ट भी हमने इस पोएम को थोड़ा पढ़ाया था तो बच्चे जानते हैं इस पोएम के बारे में। फिर उसके बाद है टीचिंग एड्स। तो इस पोएम को पढ़ाते हुए आपने क्या-क्या यूज़ किया है, black board, chalk, duster, pointer, और यहाँ पे एक और मिसिंग है, एक वीडियो भी यूज़ किया था the kite poem पर, मीन्स फ्लाइंग kite को दिखाते हुए कि आसमान में इस तरह से या फिर किस तरह इसको देख के आपको कैसे इमेजिन, क्या अज्यूम कर सकते हैं आप, वो सब कुछ। तो ये देखिए सबसे पहला जो है क्या है, इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस। इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस में देखिए कि हम पुराने जो पहले पढ़ा चुके हैं उसमें से पूछ रहे हैं, जैसे ये इस पोएम के जो पोएट है वो कौन है, harry behn, ऐसे ही harry behn. इस टाइप से आप चीज़ें वो पूछेंगे क्वेश्चंस कि जो जो हमने लास्ट क्लास में पढ़ा है वो सब कुछ उनको याद है कि नहीं। फिर लास्ट में प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चंस के लास्ट क्वेश्चन ये होना चाहिए कि प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन होना चाहिए कि जैसे मैंने ये यहाँ पे पूछा है कि what happens to the kite when air doesn't flow या डजेंट ब्लो। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बच्चे प्रॉब्लम में फंस गए। तो आगे की जो स्टैंजर्स है उसमें ये बताया गया है कि हवा के रुक जाने से kite के साथ क्या होता है। प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चंस के बाद हमने स्टेटमेंट ऑफ एम रखा है, मीन्स जहाँ पे आपने टॉपिक को फिर डिक्लेयर किया कि today we shall study the remaining part of the poem the kite. और फिर जिस्ट ऑफ द पोएम, जिसमें आप बताएंगे कि ये जो पोएम हम पढ़ रहे थे इसके राइटर कौन है या फिर इसमें क्या बताया गया है वो बताएंगे। उसके बाद है मॉडल रिसिटेशन, जिसमें आप बाकी जो स्टैंजर्स बचे हुए हैं उसको पढ़ेंगे, when string से लेके ऑफ अ ट्री तक, क्योंकि लास्ट में तो लास्ट जो हमने पढ़ा था उसके बाद से ही कंटिन्यू किया है, तो जहाँ पे when string है वहीं से लेकर ऑफ अ ट्री तक।
आप पढ़ेंगे, आपने रिसाइट कर लिया, अब उसके बाद कोरल रेसिटेशन जिसमें स्टूडेंट्स पढ़ेंगे कि आप उनको बताएंगे कि हाँ आप पढ़िए, तो जिस जिसका नाम लेंगे वो पढ़ेंगे बच्चे। फिर उसके बाद है प्रोनाउंसिएशन ड्रिल। ये जो सोपान है बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आपकी एक बार सुनने के बाद या दो बार सुनने के बाद बच्चे जो पढ़ रहे हैं वहाँ पे वो गलती करेंगे। तो यहाँ पे आपको प्रोनाउंस करके सही सही बताना है कि इस वर्ड को ऐसे नहीं ऐसे बोला जाता है या फिर ऐसे बोलते हैं। और फिर आप ब्लैक बोर्ड पर लिख कर भी बताएंगे, जो हार्ड वर्ड्स होंगे वो नहीं समझ सकते आपको लगता है, तो उसके लिए वर्ड स्टडी एक सोपान रखा गया है जिसमें आप जो वर्ड दिया गया है हार्ड वो बताएंगे और बच्चों से उस वर्ड का मीनिंग निकलवाएंगे, चाहे सेंटेंस फॉर्म करके या अपोजिट मीनिंग बता के या किसी और तरह से और मेथड यूज़ करके आप बच्चों से निकलवाएंगे कि इस वर्ड का आंसर क्या हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ वर्ड्स लिया है, देखिए। फिर उसके बाद है एक्सप्लेनेशन ऑफ द पोएम। अब यहाँ पे आप पोएम को एक्सप्लेन करेंगे कि यहाँ पे क्या क्या कहा है इस पोएम में। यहाँ पे आप एक्सप्लेनेशन मेथड का यूज़ करेंगे। ये तो काफ़ी शॉर्ट में दिया हुआ है क्योंकि ये हमने लिखा है, बट आप जब बोलेंगे और अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे उस वक्त। फिर उसके बाद है साइलेंट रीडिंग। आप बच्चों को कहेंगे कि वो साइलेंटली रीड करें और अगर कोई भी डाउट या क्वेरी हो तो वो आपसे पूछें। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप अगर इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे, तो इससे हम मोटिवेट होते हैं। तब लगता है कि हाँ और भी वीडियो बनाना चाहिए और ये सही में आपके लिए हेल्पफुल है। तो तब मुझे लगता है या हमें, हमारी टीम को ये लगता है कि हाँ हमें और भी वीडियोस बनाना चाहिए, क्योंकि वो इन सब चीज़ें को लेकर या फिर इन सब कंटेंट्स को लेके एक्साइटेड है, वो और जानना चाहते हैं और वीडियोस देखना चाहते हैं। तब हमें भी लगता है कि हमें और मेहनत करने की ज़रूरत है, हम और मेहनत करेंगे और न्यू वीडियोस लाएंगे लाएंगे और जितनी जल्दी हो सके उतने ही जल्दी हम अपलोड भी करेंगे। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी इनसे बेनिफिट मिले। फिर उसके बाद देखिए कंप्रीहेंशन क्वेश्चन, जहाँ पे आप पूछेंगे अब जो जो पढ़ लिया, क्योंकि पूरे पोएम को आप पढ़ ही चुके हैं, तो अब आप क्वेश्चंस पूछेंगे उनसे कि क्या कितना समझा है उन्होंने। फिर उसके बाद है रिसाइटेशन, यहाँ पे फिर बच्चों को बोलेंगे कि हाँ जिसको जैसे आप इंस्ट्रक्ट करेंगे वो वैसे ही पढ़ेंगे। फिर उसके बाद है रिकैप्चुलेशन। फिर अब आप पूरे पोएम को बताएंगे कि शुरू से हमने पढ़ा क्या है इस पोएम में, तो शुरू से ही पूरे पोएम को आप एक्सप्लेन करेंगे।
और फिर लास्ट है home assignment means homework. Homework जो है बोरिंग नहीं होना चाहिए कि हाँ आपने एक्सरसाइज दे दिया और बच्चे वही कहीं से छाप कर लिख रहे हैं। होमवर्क थोड़ा इंटरेस्टिंग हो ताकि बच्चे भी थोड़ा सोचे, थोड़ा दिमाग लगाएं, उनके लिए एक्साइटमेंट टाइप कुछ हो। जैसे यहाँ पे होमवर्क दिया है, देखिए, try to make a kite with your friends after collecting the things required. अब क्या है कि आप एक kite बनाइए, एक पतंग बनाइए अपने फ्रेंड्स के साथ मिलकर। मीन्स फिर क्या है, after collecting the things required means इसके लिए क्या क्या ज़रूरी है, पेपर चाहिए, ग्लू चाहिए और क्या क्या चाहिए, वो सब कुछ कलेक्ट करने के बाद अपने फ्रेंड्स के साथ मिलकर kite बनाइए। अब इसमें क्या होगा, ये बच्चे अपने फ्री जो टाइम है उसको यूटिलाइज भी कर लिया, kite बनाना भी सीख लिया और वो खुश भी हुए बहुत। ये नहीं कि बस हाँ होमवर्क दे दिया वही छाप के या लिख कर लाना है, वही बोरिंग काम, इससे बच्चे बोर हो जाते हैं। बट इसमें अगर है क्या है कि हाँ बच्चे एक्साइटमेंट के साथ ये काम करेंगे और उनका ये भी नहीं कि हाँ उनका फ्री टाइम जो है वो कहीं वेस्ट करेंगे, इसको यूटिलाइज़ करेंगे। I hope friends आप समझ चुके हैं। तो कोई भी डाउट या क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए, और अगर कोई और चैप्टर है या कुछ और टॉपिक जिस पर आप lesson plan चाहते हैं तो फिर वो भी कमेंट सेक्शन में पुट कीजिए। और इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.